हजारों की संख्या में नए business प्रतिवर्ष शुरू होते हैं। उनमें से कुछ business अपने प्रारंभिक एक से दो वर्ष में बंद हो जाते हैं, कुछ business पांच वर्षों में बंद हो जाते हैं, जबकि कुछ business पंद्रह वर्षों में, जबकि बहुत सारे business बहुत बड़ा आकार ले लेते हैं। अगर आप एक नया business शुरू करने जा रहे हैं तो उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वो कौन से ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से एक नया business फेल हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव video में। एस बी ए द्वारा जब रिसर्च की गई तो ये पता चला कि कुछ ऐसे कॉमन कारण थे जिसकी वजह से कुछ business एक से दो वर्ष में, कुछ business एक से पांच वर्ष में और कुछ business एक से पंद्रह वर्षों के बीच में बंद हो गए। और आप इन कारणों को ध्यान से समझिएगा, लिखिएगा और अपने business को प्रारंभ करने से पहले उन पर अध्ययन कीजिएगा, तभी आप एक सफल बिजनेसमैन बन सकते हैं। Number one, lack of experience. बहुत सारे सफल बिजनेसमैन से जब बात की गई तो उनसे ये पता चला कि वो भी अपने प्रारंभिक स्तर के पहले business में फेल हो चुके थे और उसका अनुभव करने के बाद ही उन्होंने अपने business में बहुत अधिक सफलता हासिल की है। So that lack of experience is one of the biggest reason for the failure of startup और new business. फ्रेंड्स, मेरी एक बात को ध्यान से समझ लीजिएगा, लैक ऑफ एक्सपीरियंस होना कोई बुरी बात नहीं है, अनुभवहीनता कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन जब आप किसी business को शुरू करने जाएं तो उस business को शुरू करने से पहले उस business के if and buts, in and out और उस business के रिव्यूज और एक्सपीरियंस आप दूसरे लोगों से प्राप्त कर सकते हैं। उनके अनुभव के माध्यम से आपको यह पता लगेगा कि क्या करने से business को सफल किया जा सकता है और किन कारणों से एक business फेल हो जाता है। जिस नए business को आप शुरू करना चाहते हैं उससे संबंधित आपको रिसर्च करनी होगी और ये रिसर्च अलग-अलग तरीके से की जा सकती है। आप ऑनलाइन सर्च करके भी business के बारे में बहुत सारी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। उन लोगों से जो उस इंडस्ट्री में बहुत अधिक सफलता हासिल कर चुके हैं उनसे बात करके, उनके विचार जान के और कई बार ऐसे व्यक्तियों को अपने business में मेंटोर बनाकर जिन्होंने बहुत अधिक सफलता हासिल की है, आप अनुभव का लाभ ले सकते हैं। दूसरा जो महत्वपूर्ण कारण है जिसकी वजह से एक business अपने प्रारंभिक स्तर में फेल हो जाता है, वो लैक ऑफ प्लानिंग। मतलब आपको ये नहीं पता कि आपके business से संबंधित प्लानिंग किस तरह की जाएगी, आपकी प्रोडक्शन यूनिट कैसे बनेगी, आपकी सेल्स एंड मार्केटिंग कैसे होगी, उसका मैनेजमेंट कैसे होगा, फाइनेंस कैसे मैनेज होगा, एडवर्टीजमेंट कैसे होगा, प्रमोशन कैसे होगी, ब्रांडिंग कैसे होगी। लैक ऑफ प्लानिंग की वजह से भी कई बार business फेल होने की कगार पर आ जाते हैं। प्लानिंग का मतलब केवल फाइनेंशियल प्लानिंग से नहीं है, कई बार राइट प्रोडक्ट को चूज करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उस प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग आपका कंज्यूमर कौन होगा, किस स्थान पर होगा, किस इनकम ग्रुप का होगा, ये भी आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है। Next and most important thing, lack of management और bad management. फ्रेंड्स, कई बार हम लोग अपने business में अच्छे प्रोडक्ट का चयन कर लेते हैं, अच्छी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का चयन कर लेते हैं और हमें यह भी पता होता है कि किस तरह से अपने प्रोडक्ट को राइट कंज्यूमर तक पहुंचाना है, लेकिन उस business को manage करने के लिए हमने जो स्टाफ हायर किया है वो इतना कैपेबल नहीं होता या वो इतना रिस्पॉन्सिबल नहीं होता कि वो अपनी सभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरी जिम्मेदारी के साथ निभा सके। इसमें बहुत बड़ा रोल होता है मैनेजर्स का। मैनेजर एक तरह से टीम का लीडर होता है, उसके अंदर एक कैपेसिटी होनी चाहिए कि वो अपनी टीम को राइट डायरेक्शन के लिए मोटिवेट कर सके और उनको ये समझा सके कि किस व्यक्ति को कौन सा काम कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कितनी समय अवधि में पूरा करना है, और यदि किसी व्यक्ति की योग्यता कम है तो उसकी योग्यता को बढ़ाने के लिए उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड कराए ताकि वो व्यक्ति अपना 100% देने के लिए तैयार हो। Management करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आप टीम का management कर पाएंगे तभी आप एक सक्सेसफुल business रन कर पाएंगे, क्योंकि एक बड़ी से बड़ी कंपनी की सफलता उसकी टीम पर निर्भर करती है। सही तरीके से टीम को manage करना भी उतना ही आवश्यक है जितना एक प्रोडक्ट की क्वालिटी, उसकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी और राइट चेन ऑफ सेल की। So that the manager is like a leader, he should know how to manage their team to increase their productivity. And the next and most important thing, that is location. जिस लोकेशन पे आप business करने जा रहे हैं, यदि वो लोकेशन आपके business के लिए राइट लोकेशन है तो बहुत सारे वॉक-इन्स के थ्रू, बहुत सारी इंफॉर्मेशंस के थ्रू, बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आप आसानी से बहुत सारे कंज्यूमर को उस लोकेशन तक ला सकते हैं। और ये बात केवल ऑफलाइन business पर लागू नहीं होती, ऑनलाइन business पर भी ये लोकेशन का factor लागू होता है। ऑनलाइन business में भी लोकेशन बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। हो सकता है कि डायरेक्ट कंज्यूमर वहां पर नहीं आता, लेकिन यदि आपकी लोकेशन इस तरह की है जहां पर आपके स्टाफ, आपकी टीम के लोगों को पहुंचने में कोई परेशानी नहीं होती, तो आपके पास सक्षम कर्मचारी भी होंगे, जिसकी वजह से आप अपने business को तेजी से डेवलप कर पाएंगे। Starting business with wrong reason. Friends, अगर आपका उद्देश्य व्यापार में बहुत अधिक पैसा कमाना है तो समझ लीजिए आपकी ग्रोथ के चांसेस बहुत कम हैं, क्योंकि पैसा कमाना सेकेंडरी रीजन हो सकता है, प्राइमरी रीजन आपके business का क्या है इस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। क्या आप किसी कंज्यूमर की ऐसी नीड को पूरा कर रहे हैं जिसकी वजह से एक बहुत बड़ी कम्युनिटी को फायदा होने वाला है? क्या आप कोई ऐसा प्रोडक्ट बना रहे हैं जिसकी वजह से उस तरह की प्रॉब्लम को दूर किया जा सकता है? या आप एक ऐसी सर्विस दे रहे हैं जिससे बहुत सारे लोगों को सामूहिक रूप से कोई लाभ हो सकता है? यदि आपके business का ये रीजन है तभी आपके सफलता के चांसेस कई गुना ज्यादा हैं। अगर पैसा कमाना आपके जीवन का एकमात्र उद्देश्य है, आपके business का एकमात्र उद्देश्य है, तो समझ लीजिएगा आप व्यापार में बहुत अधिक तरक्की नहीं कर पाएंगे। इसीलिए आइडेंटिफाई करें कि आपको business करने का उद्देश्य क्या है, आप किस उद्देश्य के साथ अपने व्यापार को शुरू कर रहे हैं, और जब आप उद्देश्य को आइडेंटिफाई कर पाएंगे उसी तरह से आप अपने business को, अपने नेटवर्क को, अपनी टीम को, अपने स्टाफ को, अपने ब्रांड को तेजी से डेवलप कर पाएंगे। And the next, cash flow management. Friends, आज बहुत सारे बिजनेसेस इस वजह से शट डाउन हो जाते हैं क्योंकि उनको नहीं पता होता कि कैश फ्लो का मैनेजमेंट कैसे किया जाए, उन्हें नहीं पता होता अपनी पूंजी को कैसे मैनेज किया जाए, उन्हें नहीं पता होता कि पूंजी के अभाव के कारण ही बहुत सारे व्यापार कम समय अवधि में दम तोड़ देते हैं। इसीलिए ये पता होना जरूरी है कि मेरे business की रेगुलर कैपिटल नीड कितनी है, लिक्विडिटी की नीड कितनी है, मेरा कैश फ्लो कितना रहेगा, कितना रिवेन्यू मैं जनरेट कर रहा हूं और कितना एक्सपेंडिचर मैं पर मंथ करूंगा, ताकि उतना रिजर्व आपके पास हमेशा रहे। ध्यान रखिएगा, यदि business ब्रेक इवन पॉइंट पर नहीं आया और आपका ब्रेक इवन पॉइंट आपके लक्ष्य से बहुत अधिक दूर है, तो कैश फ्लो मैनेजमेंट के माध्यम से ही आप अपने business को आसानी से सर्वाइव कर सकते हैं। और रिसेशन के टाइम पर कैश फ्लो मैनेजमेंट करना या startup में या नए business में कैश फ्लो का मैनेजमेंट करना बहुत ही आवश्यक है। And the next but not least, over expansion. बहुत सारे लोग जब business में बहुत तेजी से पैसा डेवलप करना शुरू कर देते हैं, मनी जनरेट करना शुरू कर देते हैं, तो उनको लगता है कि this is the right time to do more expansion, और एक्सपेंशन करने के लालच में या एक्सपेंशन करने की इच्छा में वो अपने पैसे को री इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं। लेकिन एक समय पर जाकर उन्हें ऐसा महसूस होता है कि एक्सपेंशन करने की गति उनकी मनी जनरेशन की गति से कम है, जिसकी वजह से कैश फ्लो मैनेजमेंट बिगड़ जाता है और business कोलैप्स होने की संभावना में आ जाता है। इसीलिए एक्सपेंशन यदि करना हो तो अपनी इनकम का लगभग 50 टू 60% आप एक्सपेंशन पर इन्वेस्ट करें। कोशिश करें कि आप उतना ही एक्सपेंशन करें जिस रेशो में आपको प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। यदि आप कैश फ्लो मैनेजमेंट के साथ-साथ एक्सपेंशन की लिमिटेशंस को समझते हुए अपने पैसे को री इन्वेस्ट करेंगे तो आपकी सफलता के चांसेस कई गुना ज़्यादा होंगे और ज़्यादा रिस्क बेयरिंग कैपेसिटी के अकॉर्डिंग आप इनफ्लो से ज़्यादा आप एक्सपेंशन पर लगाएंगे तो आपके कोलैप्स होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये थे वो कारण जिनकी वजह से एक नया business या एक startup 1 से 2 वर्ष में बंद हो जाता है या 1 से 5 वर्ष में बंद हो जाता है या प्रारंभिक 15 वर्षों में बंद हो जाता है। यदि आपको लगता है कि नया startup या नया business फेल होने के कुछ और भी कारण हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर उन कारणों के बारे में ज़रूर बताएं, ताकि बहुत सारे लोग ये बात समझ पाएं कि किन कारणों से एक startup या नया business बंद हो जाता है। और ये इंफॉर्मेटिव video अपने उन फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें जो एक startup करने जा रहे हैं या नए business को शुरू करने के लिए अपना अगला कदम रखने जा रहे हैं। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि अगली video का नोटिफिकेशन आपको मिले। और video पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।